protagoras का जन्म 490 ईसा पूर्व ग्रीस के अब्द्रा में हुआ था और उनकी मृत्यु 420 ईसा पूर्व में हुई थी। protagoras को पाइथागोरस के साथ भ्रमित न करें। वह विचारक और शिक्षक थे और यूनानी सोफिस्टों में सबसे पहले और सबसे प्रसिद्ध थे। ऐसा माना जाता है कि protagoras ने प्राचीन काल में अपने कथन के माध्यम से एक बड़ा विवाद पैदा किया था कि मनुष्य सभी चीजों का माप है। प्लेटो द्वारा व्याख्या, संभवतः गलत तरीके से, क्योंकि प्लेटो असहमत था। प्लेटो का अर्थ ये था कि कोई वस्तुनिष्ठ सत्य नहीं है। ऐसा प्रतीत होता है कि protagoras का अर्थ यह है कि प्रत्येक व्यक्ति का अपना व्यक्तिगत शिक्षा, इतिहास, अनुभव और अपेक्षाएं हैं, जो उनके जीवनकाल में विकसित होती हैं, संसार के संबंध में उनके निर्णय, राय और बयान निर्धारित करते हैं। जब कोई व्यक्ति किसी निश्चित चीज के बारे में निर्णय लेता है, अच्छा, बुरा, सुंदर या अन्यायपूर्ण, जो उस व्यक्ति का अन्य लोगों के निर्णय से भिन्न होगा क्योंकि उनका अनुभव और शिक्षा अलग रहा है, वही उस व्यक्ति का आज और कल संसार तैयार करता है। व्यक्तिगत सापेक्षता की इस अवधारणा का उद्देश्य उत्तेजक होना था। स्वाभाविक रूप से इसने प्लेटो और अन्य दार्शनिकों की आलोचना की, जो कि लोकप्रिय राय और अन्य दार्शनिक सिद्धांत दोनों के विपरीत था कि वास्तविकता और इसकी सच्चाई का एक उद्देश्यपूर्ण आधार होना चाहिए। लेकिन ये protagoras की बात का हिस्सा था कि बयान कुछ हद तक विरोधाभासी है। उन्होंने तर्क दिया कि यह मानना कि दुनिया के बारे में दूसरों की राय वैध है और उनका सम्मान किया जाना चाहिए, भले ही सच्चाई का हमारा अपना अनुभव अलग हो, एक समुदाय के लिए खुद को और अपने निर्णयों को खुली लोकतांत्रिक बहस पर आधारित करना आवश्यक है। प्लेटो और अरस्तु दोनों सापेक्षता के संबंध में protagoras के कुछ दावों के खिलाफ तर्क देते हैं। हालांकि उनका तर्क है कि यह अवधारणा protagoras को उनके अपने सिद्धांत से छूट देती है और सापेक्षता उनके लिए सत्य है, फिर भी उन लोगों के लिए गलत है जो इसमें विश्वास नहीं करते हैं। उनका दावा है कि ये दावा करके कि सत्य सापेक्ष है, protagoras तब कह सकता है कि उसने जो भी आगे का सिद्धांत प्रस्तावित किया है वह सच होना चाहिए। protagoras एक प्रतिष्ठित पूर्व सुकराती यूनानी दार्शनिक, शिक्षक और विचारक थे जिन्हें प्लेटो ने सोफिस्टों में से एक के रूप में चिन्हित किया था। प्लेटो ने उन्हें पेशेवर सोफिस्ट की भूमिका की शुरुआत करने का भी श्रेय दिया। सबसे प्रसिद्ध यूनानी सोफिस्टों में से एक माने जाने वाले, वह एथेंस में राजनीति और नैतिकता पर समकालीन संवाद शुरू करने वाले भी थे। उन्होंने अपने विचार, दृष्टिकोण, राय व्यक्त की और विषयों को सिखाया, जैसे कि सामाजिक मामलों को कैसे चलाना है।
व्यक्तिगत मामलों को कैसे प्रबंधित करना है, और अपने कार्यों और शब्दों के माध्यम से समाज में कैसे योगदान देना है। हमने protagoras के कुछ उद्धरण योग्य उद्धरणों और कथनों को संकलित किया है, जो उनके लेखन, कार्यों और विचारों के विशाल समुद्र से लिए गए हैं। आइए हम protagoras के उद्धरणों और विचारों पर नजर डालें। मनुष्य सभी चीजों का माप है, जो है उनकी वास्तविकता का, और जो नहीं है उनकी अवास्तविकता का। मनुष्य सभी चीजों का माप है, उन चीजों का जो जैसी वे हैं, और उन चीजों का भी जो नहीं है कि वे नहीं हैं। कई चीजें ज्ञान को रोकती हैं, जिनमें विषय की अस्पष्टता और मानव जीवन की संक्षिप्तता भी शामिल है। हर सवाल के दो पहलू होते हैं। कोई भी बुद्धिमान व्यक्ति इस बात पर विश्वास नहीं करता कि कोई भी कभी भी स्वेच्छा से गलतियां करता है या स्वेच्छा से नीच और बुरे कार्य करता है। वे अच्छी तरह जानते हैं कि जो लोग नीच और बुरे काम करते हैं वे अनिच्छा या अज्ञात से ऐसा करते हैं। जहां तक देवताओं की बात है, मेरे पास ये जानने का कोई साधन नहीं है कि वे अस्तित्व में हैं या नहीं हैं। देवताओं की बात करते हुए मैं नहीं जानता कि वे अस्तित्व में हैं या नहीं, नहीं उन्हें कैसे चित्रित किया जाता है, क्योंकि हमारे ज्ञान को रोकने के लिए बहुत कुछ है। विषय की अस्पष्टता और मानव जीवन की संक्षिप्तता। देवताओं के बारे में मेरे पास ये जानने का कोई साधन नहीं है कि वे अस्तित्व में हैं या नहीं हैं या वे कैसे दिखते हैं। कई चीजें मुझे जानने से रोकती हैं। दूसरों के बीच तथ्य ये है कि उन्हें कभी नहीं देखा जाता है। देवताओं के संबंध में मेरे पास ये जानने का कोई साधन नहीं है कि वे अस्तित्व में हैं या नहीं, नहीं उनका स्वरूप कैसा होगा। सबूतों की कमी और मानव जीवन की अल्पावधि के कारण इस विषय पर ज्ञान संभव नहीं होने के कई कारण हैं। जब इस बात पर विचार किया जाता है कि शहर को अच्छे तरीके से कैसे चलाया जाए, तो इसे पूरी तरह से न्याय और दिमाग की स्वस्थता के माध्यम से आगे बढ़ना चाहिए। प्रत्येक घटना के विषय में बोधगम्य सिद्धांत अंतर्निहित होते हैं, क्योंकि पदार्थ अनिवार्य रूप से उन सभी प्रतीतियों का योग है जो किसी और सभी व्यक्तियों के लिए हैं। आइए हम सत्य और स्वयं का परीक्षण करते हुए हम आपस में एक साथ चर्चा करें। एथेनियाई लोगों सहित हर किसी को किसी से भी सलाह स्वीकार करने का अधिकार है, क्योंकि उस प्रकार की एक्सीलेंट विचार को साझा करना हर किसी के लिए अनिवार्य है, अन्यथा कोई एक्सीलेंट विचार हो ही नहीं सकता। यदि आप हमारी मेहनत की सराहना करते हैं तो कृपया इस पोस्ट को लाइक और शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।